Hello and welcome. JKSSB female supervisor पर हम आपको करा रहे हैं टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की सीरीज, वो भी टॉपिक वाइज। और आज जो हमारा टॉपिक है वो है SOCIETY के ऊपर ही, आपके सिलेबस का पहला ही SOCIETY। लेकिन आज हमारा है टाइप्स ऑफ SOCIETY टॉपिक, और टाइप्स ऑफ SOCIETY के ऊपर जितने भी क्वेश्चंस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे वो सब हम इस वीडियो में आपको कराएंगे। अच्छा, आपको बताऊं, ये हमारे कोर्सेज एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इन कोर्सेज का लिंक मिलेगा, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। या तो ये जो व्हाट्सएप नंबर है, इस व्हाट्सएप पे आप व्हाट्सएप करके सुपरवाइजर लिखेंगे, सुपरवाइजर लिखते ही आपको सुपरवाइजर COURSE का लिंक मिल जाएगा। और हाँ, अगर अभी तक आपने एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की है तो पहले एप्लीकेशन डाउनलोड करो, फिर जाके सुपरवाइजर COURSE की लिंक पे ज्वाइन करो। आपको यह भी बताना है कि हमारी बच्चियों ने बताया सर हमें आपके नोट्स की आदत हो चुकी है, आपने जो लेक्चर नंबर 1 दे दिया बहुत अच्छा लगा हमको, बहुत ज़बरदस्त रिस्पॉन्स उस पर आया, लेकिन काश आपके नोट्स भी हमें मिल जाते। तो क्या किया मैंने, ऊपर ऊपर से थोड़े से मैंने आपका वो ना नोट्स बनाया, रिविजन जिससे आप कर सकते हो, और ये मैं आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन ये हमारे सामने है <clears throat> most important questions related to types of SOCIETY। Types of SOCIETY के ऊपर क्वेश्चन अगर आएंगे तो यहीं से आएंगे, आपका JKSSB इसके बाहर नहीं जाएगा, आपके क्वेश्चन इसी में से ही आएंगे। अच्छा, स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात बतानी है बहुत इंपॉर्टेंट। अगर आप हमारे लेक्चर सीरीज देख रहे हो हमारी एप्लीकेशन पे, और ये जो मैं आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करा रहा हूं, अगर आप ये दो चीजें कर रहे हो, एक तो आप एप्लीकेशन पे लेक्चर्स थ्योरी का सुन रहे हो और ये जो क्वेश्चंस है ये भी कर रहे हो, इस दो के, इन दो के अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको कहीं से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, बस ये दो चीजें आपने करनी है, एप्लीकेशन पे लेक्चर्स और ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। इसके अलावा आपको फिर हमारी एप्लीकेशन पे जाके टेस्ट देना पड़ेगा, क्योंकि टेस्ट से ही आपको पता चलेगा कि आपने कितना पढ़ा है, कितना छोड़ा है और क्या वो चीजें आप अप्लाई कर सकते हो जो चीजें आपने पढ़ी। तो टेस्ट तो देना पड़ेगा, और हमारी एप्लीकेशन पे आपको यूनिट वाइज टेस्ट लिए जा रहे हैं, फिर पूरे सिलेबस का भी टेस्ट होगा। अभी 2 दिन बाद आपका टेस्ट होगा हमारी एप्लीकेशन पे। और हाँ सुन लो, फिर से बोलूंगा, अभी तक अगर कोई बच्ची हमारी एप्लीकेशन पे नहीं जुड़ी है तो जाइए एप्लीकेशन पे जुड़िए। तरीका क्या है, ये व्हाट्सअप है, इस पे आप टेक्स्ट करके लिखो आ, सुपरवाइजर, या तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके डायरेक्टली आप सुपरवाइजर बैच में एंटर कर सकते हो, आपको सुपरवाइजर का लिंक मिल जाएगा। पहले डाउनलोड कर लेना एप्लीकेशन, फिर जाके आप सुपरवाइजर बैच ज्वाइन कर सकते हो। तो सुन लीजिए, अब हमारा जो टॉपिक है टाइप्स ऑफ SOCIETY, इस पे थोड़ा सा मैंने ऊपर ऊपर से बनाया हुआ है तो थोड़ा रिवीजन आपका हो जाएगा, उसके बाद हम आपके क्वेश्चंस आपको कराएंगे। हमारा टॉपिक है टाइप्स ऑफ SOCIETY, तो सुनो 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 सुन लीजिए। अलग-अलग सोशियोलॉजिस्ट्स ने अलग-अलग टाइप्स ऑफ SOCIETY बताए। जैसे मॉर्गन ने बताया 3 तरह की SOCIETY है, अगस्त कमिटी ने बताया 3 तरह की SOCIETY है, इसी तरह स्पेंसर ने बताया 2 तरह की SOCIETY है, फर्डिनेंड टोनीज ने बताया 2 तरह की सोसाइटीज है। अलग-अलग सोशियोलॉजिस्ट्स अलग-अलग कैटेगरीज, अलग-अलग टाइप्स देते हैं SOCIETY के, लेकिन जो सारे सोशियोलॉजिस्ट, मैक्सिमम सोशियोलॉजिस्ट्स एक्सेप्ट करते हैं इस बात को कि 3 तरह की सोसाइटीज है। इस बात को most of the maximum sociologists accept करते हैं। तो सुन लीजिए, इससे सवाल आते हैं।
कितनी कैटेगरीज है सोसाइटी के? तीन। आपके सामने पहली कैटेगरी इंडस्ट्रियल सोसाइटी, वो सोसाइटी जिसमें इंडस्ट्री आई। इंडस्ट्रियल सोसाइटी से पहले pre industrial society, industrial society से पहली वाली सोसाइटी को बोला जाता है pre industrial society. Industrial society के बाद आई post industrial society, post industrial society. और आप लोग आजकल रह रहे हो पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी में ही। क्यों? क्योंकि post industrial society twentieth century में आई, प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी बहुत पहले जमाने में आई, टाइम जरूरी नहीं है। इंडस्ट्रियल सोसाइटी आपकी कब आई? एटीन्थ सेंचुरी में। अब सुनो, अगर सवाल आए पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी कब आई? ट्वेंटीथ सेंचुरी में। इंडस्ट्रियल सोसाइटी कब आया? एटीन्थ सेंचुरी में। प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी आया बिफोर एटीन्थ सेंचुरी, इंपॉर्टेंट नहीं है कब आया, बोला जाता है ढाई लाख साल पहले से ये प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी चल रहा है, ढाई लाख साल पहले। ओके, अब सर एटीन्थ सेंचुरी का मतलब है 1700 से लेके 1800। देखो ना, अगर आपको कोई बोलेगा ना नाइनटीन सेंचुरी का मतलब क्या है, तो 1900 से पहले 100 साल, 1800, 1900 से पहले 100 साल 1800, वही होती है आपकी नाइनटीन सेंचुरी। इसी तरह एटीन सेंचुरी का मतलब होता है 1800 से पहले 100 साल, 1700 से 1800, असल में 1701, लेकिन कोई बात नहीं, 1700 से 1800, ये है आपका एटीन सेंचुरी। अच्छा, ट्वेंटी सेंचुरी में आपकी पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी आई। ट्वेंटी सेंचुरी का मतलब होता है 2000 से पहले 100 साल, 1900, ये है आपका टाइम पीरियड। ट्वेंटी सेंचुरी इसी को बोला जाता है। इसी में आपका पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी आया और अभी पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी में ही आप जी रहे हो, आप इसी में जी रहे हो। अच्छा, अभी कौन सी सेंचुरी चल रही है जरा मुझे बताओ? ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी आपने सुना होगा। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का मतलब पता है क्या है? 2100 से पहले 100 साल, 100 साल 2000 या 2001 बोलो या 2000 बोलो, कोई बात नहीं। <clears throat> फर्स्ट जनवरी 2001 असली है, चलिए, लेकिन कोई मसला नहीं, 2000 से 2100। अभी आप, अभी आप किस में जी रहे हो? 2023, अभी 2024 आने वाला है जनवरी, ठीक है ना। ओके, अब मैं आपको ये अलग-अलग कैटेगरीज बताऊंगा, तो सुन लीजिए। प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी को बोला जाता है और अलग-अलग नामों से, जैसे इसको प्राइमरी सोसाइटी भी बोलते हैं, प्री मॉडर्न सोसाइटी भी बोलते हैं। इसी तरह इंडस्ट्रियल सोसाइटी के और नाम है, जैसे इसको सेकेंडरी सोसाइटी भी बोलते हैं या सेकेंडरी सेक्टर सोसाइटी अगर मैं असली नाम बोलूं, और इसको मॉडर्न सोसाइटी भी बोलते हैं। इसको पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी को टेरिशरी सेक्टर सोसाइटी भी बोलते हैं और इसको पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी भी बोलते हैं। बहुत ईजी है ना। प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी को pre modern society, industrial society को मॉडर्न सोसाइटी, पोस्ट को पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी, इजी तो है। ओके, अब सुनो, इसको प्राइमरी सेक्टर सोसाइटी क्यों बोलते हैं? क्योंकि प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी डिपेंडेंट है प्राइमरी सेक्टर पे। प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी डिपेंडेंट है प्राइमरी सोसाइटी पे, लोग डिपेंडेंट है, इकोनॉमी, पैसा प्राइमरी सेक्टर से आता है, लोग डिपेंडेंट है प्राइमरी सेक्टर पे। प्राइमरी सेक्टर कौन सा सेक्टर होता है? डायरेक्ट जब यूज आप करते हो नेचुरल रिसोर्सेज, खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर आपकी प्राइमरी सेक्टर में आता है। <clears throat> अच्छा, इंडस्ट्रियल सेक्टर को, इंडस्ट्रियल सोसाइटी को सेकेंडरी सेक्टर सोसाइटी भी बोलते हैं। इसको क्यों बोलते हैं सेकेंडरी सेक्टर सोसाइटी? क्योंकि, <clears throat> क्योंकि इंडस्ट्रियल सोसाइटी में <clears throat> सेकेंडरी सेक्टर पे लोग डिपेंडेंट थे, पैसा सेकेंडरी सेक्टर से आता है। सेकेंडरी सेक्टर का मतलब होता है इंडस्ट्रीज, जैसे प्राइमरी सेक्टर का मतलब होता है एग्रीकल्चर, इसी तरह सेकेंडरी सेक्टर का मतलब होता है इंडस्ट्रीज ही शॉर्ट में। अच्छा, पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी आपका डिपेंडेंट है, पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी में इकोनॉमी या लोग डिपेंडेंट है। पैसा कहां से आता है? वो आता है टेरिशरी सेक्टर से। लोग किस पे डिपेंडेंट है ज्यादा? टेरिशरी सेक्टर पे ज्यादा डिपेंडेंट है। टेरिशरी सेक्टर का मतलब होता है सर्विस सेक्टर। टेरिशरी सेक्टर का मतलब होता है यही कंप्यूटर जो है, सर्विसेज जितने भी है, जैसे टीचिंग, डॉक्टर सर्विस देता है, टीचर सर्विस देता है। ये चीजें मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाई है, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी सेक्टर। मैं इस पर ज्यादा टाइम खर्च नहीं करना चाहता। अब सुन लीजिए, अब सुन लीजिए, अब सुन लीजिए। प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी को pre modern society, industrial society को modern society, post industrial society को पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी। इतना क्लियर है। इसके साथ साथ पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी से सवाल ज्यादा नहीं आते हैं, लेकिन हां इसके और अलग अलग नाम है। इसको सर्विस सोसाइटी भी बोलते हैं। टर्शियरी सेक्टर में आपको सर्विस सर्विसेज ही मिलते हैं ना। टर्शियरी सेक्टर क्या होता है? जहां से ज्यादा पैसा आपको सर्विसेज से मिलेगा, ठीक है, टर्शियरी सेक्टर से। इसको सर्विस सेक्टर भी बोलते हैं। सर्विस सेक्टर या टर्शियरी सेक्टर में आता है आईटी सेक्टर भी आपका, डिजिटल सेक्टर भी आपका, कंप्यूटर सेक्टर भी। In short post industrial society के अलग अलग नाम है। Tertiary society, post modern society, service society, digital society, IT society, computer society, ये सारे नाम पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी के हैं। और इन नामों से आपको दूर से अंदाजा हो गया होगा ये कंप्यूटर की दुनिया है, आईटी की दुनिया है, डिजिटल दुनिया है, और वो सारी दुनिया आजकल आपको दिख रहा है। इसीलिए आपको मैंने बोला आज आप पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी में जी रहे हो। इसी में आपको फिर इलेक्ट्रॉनिक गवर्नेंस, ई कॉमर्स, ये सारा आपको ई कॉमर्स, ई गवर्नेंस देखने को मिलेगा आजकल। आज आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस देखने को मिलेगा, रोबोटिक्स देखने को मिलेगा। आज आपको पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी में आपको बताऊं खासकर, क्योंकि मैंने आपको बोला ये आया ट्वेंटी सेंचुरी में, मतलब 1900 से लेकर 2000 इसी में, और खासकर इस पीरियड में भी इंडिया की अगर बात करें तो 1990s में एलपीजी रिफॉर्म्स आए, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। आपको मैंने ये चीजें डिटेल में पढ़ाई है, टाइम खर्च नहीं करना चाहता। बस एक पॉइंट याद रखो सोशियोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये जो ग्लोबलाइजेशन है इससे पूरी दुनिया में, ग्लोबलाइजेशन मतलब पूरी दुनिया में आप गुड्स एंड सर्विसेज ट्रांसफर करो, ये पूरी दुनिया में ग्लोबलाइजेशन से वर्ल्ड वाइड ये पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी बहुत जल्दी फैला। ये जो पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी है ग्लोबलाइजेशन की वजह से बहुत तेजी से ये पूरी दुनिया में फैल गया। ग्लोबलाइजेशन का मतलब ही कि पूरी, पूरे ग्लोब पे आप, आप सर्विसेज और गुड्स शेयर करते हो, ट्रांसफर करते हो। तो चलो कोई बात नहीं, इतना क्लियर है। लेकिन अब सवाल आएंगे आपके प्री इंडस्ट्रियल और इंडस्ट्रियल सोसाइटी से, तो सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए इस बात को। आपको सबसे पहले याद रखना है प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी के बहुत सारे टाइप्स हैं। जैसे इसमें कौन-कौन सा टाइप है, hunting and gathering society, pastoral society, horticulture society, और उसके बाद एग्रीकल्चर सोसाइटी, और उसके बाद पोस्ट एग्रीकल्चर सोसाइटी जिसको फ्यूडल सोसाइटी भी बोलते हैं। नॉट सो मच इंपॉर्टेंट, एक दो लाइनें इसके बारे में बता दूंगा। चलो <clears throat> आपको एक और बात बतानी है, पहले जमाने में प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी का, फिर बीच के जमाने में ये, और आजकल ये, तो ऐसे आप टाइम पीरियड से चल रहे हो। इसी तरह, इसी तरह इस प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी में भी पहले जमाने में हंटिंग एंड गैदरिंग था, फिर धीरे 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 ह्यूमन आया पेस्टोरल सोसाइटी पे, फिर धीरे धीरे टाइम बढ़ा और इंसान बना हॉर्टिकल्चर सोसाइटी वाला, फिर धीरे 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 टाइम आया और इंसानों ने बनाना स्टार्ट किया एग्रीकल्चर सोसाइटी। तो धीरे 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 ये भी टाइम धीरे धीरे नीचे की तरफ चल रहा है। सबसे पहली सोसाइटी अगर आए आपको कि पहली सोसाइटी बताइए कौन सी है, पहली सोसाइटी है हंटिंग एंड गैदरिंग। अगर सवाल आए ओल्डेस्ट सोसाइटी इनमें बताइए, 1 2 3 4, इनमें से ओल्डेस्ट सोसाइटी बताइए हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी। इन तीन में से ओल्डेस्ट सोसाइटी बताइए, इन तीनों में तो आपको पता है प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी। ऐसे ही सवाल आते हैं सोसाइटी में, बहुत इजी भी सवाल आते हैं, ठीक है, ओके। इनमें से सबसे ओल्डेस्ट सोसाइटी है hunting and gathering. S, S का मतलब सोसाइटी मैंने लिखा है यहां पे, जहां जहां एस है वहां का मतलब है society. Hunting and gathering society कब आया? बिफोर बारह, बारह हजार साल पहले, बारह हजार साल पहले, बारह हजार साल पहले तो, पहले तो आया, लेकिन कब आया? बोला जाता है ढाई लाख साल पहले आया। मैंने ये बिफोर लिखा है, बिफोर मतलब बारह हजार साल से पहले। बारह हजार साल पहले कितना? ढाई लाख साल पहले आया ये। अलग अलग बुक्स अलग अलग लिखती हैं कि कब आया, not so much important, question यहां से नहीं आएगा, ठीक है ना। लेकिन हाँ इतना याद रखो, बिफोर ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स, ठीक है। चलो खास बात, खास बात, हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी में मेन और वुमेन इक्वल थे, कोई डिवीजन नहीं था, मेल फीमेल इक्वल थे, मिलजुल के जाते थे हंटिंग करने और मिलजुल के हंटिंग करने जाते थे एनिमल्स को, और गैदरिंग करते, गैदरिंग का मतलब है कि प्लांट्स को गैदर करना या एनिमल्स को भी गैदर करना, हंटिंग एंड गैदरिंग, ठीक है। तो मिलजुल के वो करते थे, लाते थे खान, खाना पीने के लिए सामान, ठीक है, ओके। मेन इक्वल था वुमेन, खास बात। उसके अलावा इंसान नोमैडिक था, इंसान नोमैडिक था मतलब एक जगह से दूसरी जगह ये मूवमेंट करता है। नोमैड्स क्या करते हैं? मूवमेंट करते रहते हैं, उनका एक ठिकाना नहीं होता, ठीक है, ओके। अब यहां पे आप देख लीजिए कि हंटिंग एंड गैदरिंग में बहुत सारे ट्राइब्स थे, बहुत सारे ट्राइब्स। क्या आज हंटिंग एंड गैदरिंग कोई करता है? तो याद रखना, हां आज भी इंसान इस जमाने में जी रहा है, आज भी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में भी इंसान कुछ कुछ इस जमाने में जी रहे हैं। आज भी बहुत सारे अफ्रीका में आपको मिलेंगे ट्राइब्स, ऐसे बहुत सारे ट्राइब्स हैं जो हंटिंग एंड गैदरिंग करते हैं, ऐसे बहुत सारे ट्राइब्स हैं जो हंटिंग एंड गैदरिंग करते हैं। अगर सवाल है African society is tribal society, ऐसे बहुत बार सवाल आए हैं, African society is tribal society, okay. अच्छा, क्या इंडिया में कोई है जो आज भी हंटिंग एंड गैदरिंग करता है, पुराने जमाने के ख्यालात लेके है? हाँ, आज भी है कुछ ट्राइब्स। कौन कौन से ट्राइब्स? बहुत बार ये एग्जाम्स में सवाल आ चुके हैं। कौन कौन से ट्राइब्स? चिंचू, बीगा, झरवा, हकीपकी, ये कुछ ट्राइब्स हैं, और भी बहुत है लेकिन मेन मेन आपको बता रहा हूं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो ये कुछ ट्राइब्स हैं इंडिया में भी, इंडिया में भी जो जंगलों में जी रहे हैं, जंगलों में बैठे हैं और अभी भी ये हंटिंग एंड गैदरिंग ही कर रहे हैं हमारे इंडिया में, ओके, हमारे रेस्पेक्टेड ट्राइब्स, ओके। चलिए अब सुनिए, अब सुनिए, <clears throat> अब सुनिए, रेस्पेक्टेड ट्राइब्स क्यों? क्योंकि इनका अपना एक कल्चर है, हमें रेस्पेक्ट करना चाहिए हर एक इंसान को। ओके, अच्छा, अब उसके बाद आया जमाने में pastoral society. Pastoral society hunting and gathering के बाद आया लगभग 12,000 साल पहले। ये तो बिफोर आया 12,000 साल, ये लगभग 12,000 साल पहले आया। ठीक, ठीक है, dates are not so much important इस टॉपिक में। रखना चाहते हो या तो रखो, नहीं रखना चाहते हो मत रखो। अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, पेस्टोरल सोसाइटी जो है इसमें क्या हुआ? इसमें इंसान ने बोला अरे भाई मैं क्यों जंगलों में जाता हूं, खा ये एनिमल्स को मारता हूं, क्यों ना मैं एनिमल को ला के डोमेस्टिकेट करूं, क्यों ना एनिमल को मैं पालूं। एक तो मुझे एनिमल, एक एनिमल से बहुत सारे एनिमल मिलेंगे, ठीक है ना, उसके बच्चे मिल, खाने को मिलेंगे और वो भी खाने को मिलेगा, और ट्रांसपोर्ट भी मैं एक जगह से दूसरी जगह कर सकता हूं एनिमल पे चढ़ के, तो मैं इसको डोमेस्टिकेट करना स्टार्ट करूंगा। तो इंसान ने जब हंटिंग एंड गैदरिंग सोसाइटी के बाद पेस्टोरल सोसाइटी आया, जिसमें इंसान ने क्या किया, डोमेस्टिकेट करना स्टार्ट किया। पेस्टोरल को कनेक्ट करना डोमेस्टिकेट से, बात खत्म, एनिमल्स को डोमेस्टिकेट। लेकिन हाँ, यहां पे भी इंसान एक जगह नहीं ठहरा था, सेमी नोमैडिक थे, मतलब पूरी तरह से भी मूवमेंट नहीं कर रहे थे, लेकिन सेमी नोमैडिक थे, मतलब सीजनल मूवमेंट करते थे। वो क्या करते थे, वो समर में जाते थे हिल्स पे, समर में जो ही समर आया तो पहाड़ पे चढ़े बैठे उधर, विंटर में वापस आ गए प्लेन्स पे। तो वही लिखा है, समर में जाते हैं हिल्स पे, विंटर में पहले अपने ये एनिमल्स को साथ साथ लेके पेस्टोरल सोसाइटी यही करते हैं, ठीक है ना। ओके, पहाड़ पे ठिकाना बनाते थे, प्लेन पे ठिकाना बनाते थे, अपने सीजन के हिसाब से ठिकाना कहीं पे भी बनाते थे, घर कहीं पे भी बनाते थे, पेस्टोरल सोसाइटी। उसके बाद इंसान ने बोला अरे मैं सिर्फ एनिमल्स को क्यों, मैं तो प्लांट्स को भी कल्टीवेट कर सकता हूं। अरे मैं एक जगह ही क्यों, मैं ऊपर नीचे एनिमल्स को क्यों लूं, एक काम कर सकता हूं, जहां पे मैं ठहरा हूं, चाहे पहाड़ पे या प्लेन पे, मैं क्यों ना कोशिश करूं कि मैं प्लांट्स भी कल्टीवेट करूं। तो फिर उसके बाद हॉर्टिकल्चर सोसाइटी आया। हॉर्टिकल्चर सोसाइटी जो आया उसमें क्या किया इंसान ने, कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स करना स्टार्ट किया, खासकर फ्रूट्स, खासकर फ्रूट्स। हॉर्टिकल्चर सोसाइटी में खासकर फ्रूट्स का कल्टीवेशन करना स्टार्ट किया किसने, आ, इंसान ने। हॉर्टिकल्चर सोसाइटी कब आई? लगभग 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 10,000 साल पहले ये हॉर्टिकल्चर सोसाइटी आई दुनिया में। दुनिया की बात कर रहा हूं, दुनिया में। अब यहां पे इंपॉर्टेंट बात याद रखना, ये भी सेमी नोमैडिक थे, सेमी नोमैडिक ये भी थे, लेकिन ज्यादातर ये सॉइल फर्टिलिटी की वजह से एक दूसरे से दूसरी जगह जाते थे। सेमी सॉइल फर्टिलिटी मतलब क्या करते थे, इन्होंने एक जंगल देख लिया, ये जंगल इसको काटते थे, फिर जलाते थे, इसीलिए स्लैश एंड बर्न आपने सुना होगा, slash and burn, slash and burn cultivation आपने सुना होगा। ये क्या करते थे, जंगल को स्लैश करते थे, मतलब काटते थे, फिर जलाते थे, फिर वो जंगल का जो जला हुआ है उसकी वजह से जमीन जरखैज बन जाती थी, फर्टिलिटी बढ़ जाती थी। फिर यहां पे वो बैठते थे एक साल, दो साल, तीन साल, जब उनको लगता था अरे भाई फर्टिलिटी इसकी खत्म हो गई, वो दूसरी जगह जाते थे, जंगल को जलाते थे, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर या स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन आपने सुना होगा। आप सुनो, मैं ये कह रहा हूं ये भी सेमी नोमैडिक थे, एक साल बाद एक, एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, दो साल बाद, तीन साल बाद। तो ये खासकर सॉइल फर्टिलिटी की वजह से शिफ्ट करते थे, खासकर जब, जब इनको लगता था फर्टिलिटी ऑफ सॉइल खत्म, चलो दूसरी जगह जाते हैं, वहां पे हम कल्टीवेशन करते हैं प्लांट्स एंड फ्रूट्स, वेजिटेबल्स का, वेजिटेबल्स का, प्लांट्स का, फ्रूट्स का। जैसे एग्जांपल मैंने दे दी जिम और शिफ्टिंग कल्टीवेशन, ज्यादा प्रैक्टिस ये हॉर्टिकल्चर SOCIETY में चलता रहता था, जिम और शिफ्टिंग कल्टीवेशन। जो आपका ने, आपने सुना होगा कि north east states of India में भी जिम, जुम या शिफ्टिंग या स्लैश एंड बर्न, अभी जो मैंने स्लैश एंड बर्न बोला उसका और एक नाम है जुम और एक नाम है शिफ्टिंग कल्टीवेशन। शिफ्ट करते थे एक दूसरे से जगह से दूसरी जगह, क्यों? सॉइल की फर्टिलिटी कुछ टाइम के बाद जमीन की फर्टिलिटी खत्म हो जाती है। अब ये हॉर्टिकल्चर SOCIETY के बाद इंसान ने बोला अरे क्यों ना मैं एग्रीकल्चर अच्छी तरह करूं, मतलब अब मैं ये पेस्टोरल वाला भी मतलब एनिमल को भी डोमेस्टिकेट करूंगा, हॉर्टिकल्चर वाला भी मतलब प्लांट्स को भी कल्टीवेट करूंगा, क्यों ना मैं दोनों करूं, और वो भी एक्सटेंसिवली, वो भी अच्छी तरह, वो भी विद टेक्नोलॉजी। वो फिर एग्रीकल्चर SOCIETY आई जिसमें आपका कल्टीवेशन ऑफ प्लांट आया ये, और डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स आया ये, और साथ में टेक्नोलॉजी आया, मतलब फर्टिलाइजर्स का, पेस्टिसाइड्स का, इरिगेशन का अच्छी तरह इस्तेमाल कर लेना। इसी को एग्रीकल्चर SOCIETY बोलते हैं। ये 8500 ईयर एगो आया लगभग, कोई बुक लिखती है 5000 साल, कोई बुक लिखती है 6000 साल, लेकिन ज्यादातर बुक्स हैं जो लिखती हैं ये, ठीक है, ओके। जब एग्रीकल्चर SOCIETY आई तो इंसान अब सिडेंट्री SOCIETY बन गई। सिडेंट्री मतलब इंसान अब एक ही घर में एक ही जगह ठहरने लगा, सिडेंट्री SOCIETY आई। एग्रीकल्चर SOCIETY में पेटार्कियल आया। पेटार्कियल मतलब अभी तक ऊपर से नीचे जब आप जा रहे थे तो वुमेन और मैन लगभग सेम ही थे, सेम ही थे, लेकिन एग्रीकल्चर SOCIETY में देखा गया कि जो मैन है, मैन है वो, वो वुमेन से ऊंचा है, तो मैन ही कंट्रोल करता है घर को, फैमिली को मैन ही चलाता है, वुमेन की नहीं चलती। तो वुमेन का जो है थोड़ा सा रोल कम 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 होने लगा, इक्वलिटी थोड़ा सा खत्म होने लगी। इक्वलिटी जो थी, जो आप पहले इक्वलिटी देखते थे मैन वुमेन बराबर, भाई क्या पेटार्कियल क्या मेटार्कियल, दोनों चलो एक साथ जंगल में लाओ वहां से खाने पीने का सामान, ओके। तो एग्रीकल्चर SOCIETY में पेटार्कियल SOCIETY देखने को मिला, और एग्रीकल्चर SOCIETY से आपका सिडेंट्री, सिडेंट्री मतलब अब एक ही घर एक ही जगह ठहरने लगे, ओके। एक बात याद रखना, जब आप ऊपर से नीचे आओगे, हंटिंग गैदरिंग से, पेस्टोरल से, हॉर्टिकल्चर से ऊपर से नीचे आओगे तो देखा गया सोशल इनइक्वालिटी बढ़ गई। पहले इक्वालिटी थी, अब इनइक्वालिटी बढ़ गई। पहले इक्वालिटी थी, मैन बराबर था वुमेन, अब इनइक्वालिटी आ गई। मैन और वुमेन ही नहीं, हर, हर एग्रीकल्चर SOCIETY में आप देखोगे कि बहुत सारी इक्वालिटी आ गई। इन बड़े-बड़े जमींदार बोलने लगे हम बड़े जमींदार हैं, मेरे पास इतना जमीन है। बड़े-बड़े लोग बोलने लगे अरे मैं तू तो, तू तो मेरे खेत पे काम कर रहा है। इनइक्वालिटी आने लगी SOCIETY में, इनइक्वालिटी आने लगी। तो कहने का मतलब यह है शॉर्ट में, ऊपर से नीचे जब आओगे तो इनइक्वालिटी आ गई, सोशल इनइक्वालिटी बढ़ गई, बढ़ गई। ऐसे एरो होने का मतलब है इंक्रीज हो गई।
इसी तरह कॉन्फ्लिक्ट भी बढ़ गया। इनइक्वालिटी जहां जहां होती है ना वहां पे कॉन्फ्लिक्ट भी होते हैं, तो ऊपर से नीचे कॉन्फ्लिक्ट भी बढ़ गया, इसमें कॉन्फ्लिक्ट ज्यादा, उससे कम इधर, उससे कम इधर, इधर तो बिल्कुल कॉन्फ्लिक्ट नहीं, क्या करना कॉन्फ्लिक्ट को, सारे जाओ जंगल में खान पीन लाओ। ओके, इतना क्लियर है। तो ऊपर से नीचे आते ही आपका इनइक्वालिटी भी बढ़ गई, कॉन्फ्लिक्ट भी बढ़ गया, ठीक है, ओके, इतना क्लियर है। अब मैं आपको बताता हूं सेकेंडरी सोसाइटी, इंडस्ट्रियल सोसाइटी के बारे में, तो सुन लीजिए। देखिए स्टीम इंजन आ गया, जो ही स्टीम इंजन आया एटीन सेंचुरी में नए साइंटिफिक इन्वेंशंस हो गए, उसकी वजह से नई नई मशीनें आ गई और नई नई फैक्ट्री सेट हो गई। तो पूरी तरह से इंडस्ट्रीज फैक्ट्री सेट होने की वजह से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, दुनिया में इंडस्ट्रीज ही इंडस्ट्रीज आ गए, एग्रीकल्चर का रोल कम होने लगा। उसके बाद आपको बताऊं कि यह सबसे पहले ब्रिटेन में स्टार्ट हुआ। कहां पे स्टार्ट हुआ? ब्रिटेन में, इंडस्ट्रियल सोसाइटी ब्रिटेन में स्टार्ट हुआ। और अगर सवाल आए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कहां सबसे पहले आया, ब्रिटेन में। इंडस्ट्रीज आने की वजह से, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने की वजह से क्या हुआ? कैपिटलिज्म आया, कॉलोनियलिज्म आया, अर्बनाइजेशन हुआ। ये तीन बातें याद रखो। कैपिटलिज्म का मतलब क्या होता है? जब प्राइवेट सेक्टर ओनर बनता है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का, ये मैंने बहुत डिटेल में पढ़ा हुआ है। Factors of production, factors of production किसी भी जगह पे प्रोडक्शन करने के लिए, जैसे आपने बुक्स बनाए, जैसे मशीन में कुछ भी बनाया, तो आप जैसे आपने कोई भी सामान बनाया, तो प्रोडक्शन करने के लिए, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन करने के लिए आपको लैंड चाहिए, जमीन चाहिए ना, जमीन के बाद लेबर चाहिए, मजदूर तो चाहिए ना, लेबर, कैपिटल चाहिए, कैपिटल मतलब पैसा चाहिए ना मशीन वशीन सेटअप करने के लिए, एंटरप्रेन्योर और आप खुद चाहिए, ये चार चीजें चाहिए, इन्हीं को बोलता, बोला जाता है फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। ठीक है, अगर समझ आया तो ठीक है, नहीं आया तो कोई बात नहीं, आपने मेरी, मेरी कोई भी लेक्चर सीरीज उठा के देख लो, मैंने इकोनॉमी में ये डिटेल में पढ़ाया होगा और यहां पे उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रखो, मालिक बन गया प्राइवेट सेक्टर। कैपिटलिज्म का मतलब यह है गवर्नमेंट मालिक नहीं है, प्राइवेट मालिक है। आप, आप, आपने छोटी सोसाइटी में छोटी सी गवर्नमेंट बनाई कि चलो पंचायत है इधर, चलो कोई बंदा है, यही है हमारा हेड, यही रूल करेगा, वो मालिक नहीं है। मालिक है आपका प्राइवेट सेक्टर, बिजनेसमैन अब मालिक है, वो कैपिटलिज्म की सोच है। ठीक है, ओके। तो इंडस्ट्रीज की वजह से अब जो बिजनेसमैन है वही बना पावरफुल, तो प्राइवेट सेक्टर पावरफुल बना, तो प्राइवेट सेक्टर ओनर बना फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का। तो जितना भी प्रोडक्शन होता है कंट्री में या कहीं पे भी, वहां पे प्राइवेट का ही रोल है ज्यादा, कैपिटलिज्म। और कैपिटलिज्म की वजह से कॉलोनियलिज्म आया, कॉलोनियलिज्म आया और कैपिटलिज्म की वजह से अर्बनाइजेशन भी आया। कॉलोनियलिज्म का मतलब होता है कि अब ये ब्रिटेन है, ब्रिटेन में सबसे पहले स्टार्ट हुआ, ब्रिटिश ने अलग-अलग अफ्रीका या इंडिया को भी कॉलोनीज तो बनाई, अलग-अलग देशों में गए और वहां पे बोला ये देश हमारा है, ये जमीन का टुकड़ा हमारा है, ये हमारी कॉलोनी है। क्यों, क्यों किया ऐसा? क्योंकि बहुत ज्यादा प्रोडक्शन हुआ ना, अब बहुत ज्यादा सामान बना, हाँ, इनको तो रॉ मटेरियल चाहिए, इनको तो सामान बेचने के लिए मार्केट चाहिए, तो नया मार्केट और रॉ मटेरियल और भी बहुत सारे रीजन है, मैं यहां पे डिटेल में नहीं जाऊंगा इन चीजों पे, लेकिन हां कॉलोनियलिज्म आया कैपिटलिज्म की वजह से, जब बहुत ज्यादा इंडस्ट्रीज बढ़ गई, प्राइवेट सेक्टर बढ़ गया, बिजनेसमैन पावरफुल हो गया, बिजनेसमैन ने सोचा क्या करे, हम कॉलोनीज बनाएंगे, हमें तो रॉ मटेरियल चाहिए फैक्ट्री के लिए, हमें तो नए मार्केट चाहिए जहां पे हम सामान भेजेंगे। तो इन शॉर्ट कॉलोनियलिज्म आया ड्यू टू ओवर प्रोडक्शन, जब प्रोडक्शन बहुत ज्यादा आ गया।
और भी बहुत सारे रीजन है। कैपिटलिज्म से अर्बनाइजेशन भी आ गया। जब आपकी इंडस्ट्रीज आ गए, एग्रीकल्चर सेक्टर कमजोर हो गया, आपकी इंडस्ट्रीज बढ़ गई, तो लोग गए इंडस्ट्रियल सेक्टर एरिया में, एग्रीकल्चर छोड़ के लोग गए इंडस्ट्रीज में काम करने के लिए, तो आप अर्बन एरियाज में अर्बनाइजेशन हो गया। लोग रूरल एरियाज छोड़ के, गाँव छोड़ के शहरों में जाने लगे, तो अर्बनाइजेशन हो गया। अर्बनाइजेशन का मतलब ही होता है रूरल एरियाज को छोड़ के अर्बन एरियाज में जाना, फ्रॉम रूरल टू अर्बन या फ्रॉम रूरल टू सिटीज या from villages to cities. Okay, rural to urban बोलो या विलेजेस टू सिटीज बोलो, इसी माइग्रेशन को जब लोग गाँव छोड़ के शहर जाते हैं अर्बनाइजेशन बोलते हैं। ये आया सेकेंडरी SOCIETY में या सेकेंडरी सेक्टर SOCIETY में या मॉडर्न SOCIETY में या इंडस्ट्रियल SOCIETY में। ओके, अच्छा, अब उसके बाद मैंने आपको यहां पे बताना कि बिजनेसमैन बड़ा पावरफुल हो गया और मटेरियलिस्टिक लाइफ बन गई, मटेरियलिस्टिक। उसके बाद आपको बताऊं कि प्रॉब्लम यह है कि नेगेटिव रोल क्या हुआ इंडस्ट्रियल SOCIETY से, इंडस्ट्री से नेगेटिव क्या हुआ, प्रॉब्लम क्या हुई, वुमेन की जिंदगी और ज्यादा खराब होने लगी। उसके अलावा वर्कर की तो खत्म ही हो गई जिंदगी। जो इंडस्ट्री में बेचारा वर्कर था ना, लेबर काम करता था, जो लेबर क्लास था, वर्किंग क्लास था, उसकी तो जिंदगी ही खत्म हो गई बेचारे की। वो तो उसको तो उसको तो उसको तो खत्म ही कर रहे थे ये बिजनेस वाले लोग। तो वर्कर्स की और वुमेन की जिंदगी खराब, कमजोर हो गई, उनका स्टेटस कम, कम हो गया। क्लास सिस्टम आ गया इसमें, देखो क्लास सिस्टम आ गया, upper class, middle class, working class, ये तीन क्लासेस की कैटेगरीज आपको देखने को मिल गई। और खासकर कार्ल मार्क्स ने दो कैटेगरीज बोला क्लास सिस्टम। क्लास सिस्टम मतलब अलग-अलग क्लास, मतलब वर्किंग क्लास जो काम कर रहा है बेचारा, दूसरा बिजनेसमैन क्लास जो बिजनेस, जिसका बिजनेस है, जिस मजदूर वर्किंग क्लास में आते हैं। तो कार्ल मार्क्स ने बोला कि दो ही क्लास सिस्टम, इसने अलग एक कैटेगरी दी दो क्लास सिस्टम की जो बड़ी फेमस है। इसने बोला दो क्लासेस में लोग बड़े बटे हैं इंडस्ट्रियल SOCIETY में कैपिटलिज्म से, एक है बोर्गीज और दूसरा है प्रोलेटेरिएट। प्रोलेटेरिएट जो है और बोर्गीज जो है, यही दो क्लासेस आपको देखने को मिलेंगे according to Karl Marx capitalist society में। बोर्गीज क्या है? बोर्गीज है ओनर, आपको या तो ओनर दिखेगा या तो वर्किंग क्लास दिखेगा, या तो कैपिटलिस्ट दिखेगा, ओनर दिखेगा, या तो बेचारा लेबरर दिखेगा। तो कार्ल मार्क्स ने यही बोला कि बोर्गीज मतलब ओनर या कैपिटलिस्ट और प्रोलेटेरिएट मतलब वर्किंग क्लास या लेबर क्लास। ये इसका बिजनेस होता था, ये बेचारा काम करता रहता था उस बिजनेस में, बस ठीक है। ये, ये, ये मालिक था और ये नौकर था, बस शॉर्ट में प्रोलेटेरिएट नौकर था, बोर्गीज नो मालिक था, शॉर्ट में। अब यहां तक क्लियर हुआ। अब इंडस्ट्रियल और एग्रीकल्चर SOCIETY में थोड़े से और डिफरेंसेस, फिर हम क्वेश्चंस करेंगे, सुन लीजिए। एग्रीकल्चर SOCIETY में याद रखना, फैमिली जो थी ना, फैमिली एग्रीकल्चर SOCIETY में प्रोडक्शन यूनिट थी। मिलजुल के एग्रीकल्चर SOCIETY में फैमिली काम करते थे, पूरी फैमिली काम करती थी। वो इकोनॉमिक यूनिट थी, मतलब फैमिली खुद ही बनाती थी, चावल भी बनाती थी, सब्जी भी बनाती थी, कभी कोई टूल मशीन या टेबल वेबल खुद ही बना लेते थे। तो फैमिली प्रोडक्शन यूनिट थी, इकोनॉमिक यूनिट थी। या घर में जाके कोई भी काम करते थे, फिर बाहर बिजनेस करते थे, बाहर बेचते थे वो सामान। तो फैमिली एग्रीकल्चर SOCIETY में प्रोडक्शन यूनिट थी, इकोनॉमिक यूनिट थी। लेकिन जो ही इंडस्ट्रियल SOCIETY आई तो यही फैमिली ने छोड़ा। अब पहले गाय होती थी, अब गाय छोड़ा, अब तो दुकान से दूध लाएंगे।
पहले खुद ही घर में काम करते थे, प्रोडक्शन यूनिट तो घर में ही था एग्रीकल्चर सोसाइटी में, लेकिन अब इंडस्ट्रियल सोसाइटी में कंजप्शन यूनिट बन गया फैमिली, फैमिली अब कंजप्शन यूनिट बन गया। अब इसने काम छोड़ दिए, अब ये प्रोडक्शन नहीं करता फैमिली, अब ये इकोनॉमिक यूनिट नहीं रहा पूरी फैमिली, नहीं तो पूरी फैमिली मिलजुल के एक गाय को संभालते थे और वही गाय उनको दूध भी देती थी, वही गाय उनको आगे बाकी छोटे एनिमल्स भी देते थे, मतलब उनके जो <clears throat> ऑफ स्प्रिंग से। <clears throat> अब सुनो, ये तो आपने समझ लिया। अगर सवाल आया कि एग्रीकल्चर सोसाइटी में फैमिली क्या थी, कंजप्शन यूनिट की प्रोडक्शन यूनिट, प्रोडक्शन या इकोनॉमिक यूनिट। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में फैमिली क्या थी, कंजप्शन यूनिट। इतना आपने समझा। <clears throat> उसके अलावा याद रख लो, इनफॉर्मल लॉज थे एग्रीकल्चर सोसाइटी में। इनफॉर्मल लॉज मतलब भाई गांव में ही बैठ के कानून बना लेते थे, हाँ गांव में ही वो संभालते थे। लेकिन इंडस्ट्रियल सोसाइटी में फॉर्मल लॉज आए, मतलब अब कोर्ट में ही आपका मसला हल हो जाएगा, ठीक है ना। Agriculture society related to rural society आपको दिखा रहा है, इंडस्ट्रियल सोसाइटी अर्बन सोसाइटी आपको दिख रहा है, ठीक है ना। ओके, यहां पे पॉपुलेशन ज्यादा नहीं होती थी, पॉपुलेशन डेंसिटी, लेकिन अर्बनाइजेशन की वजह से यहां पे बहुत ज्यादा पॉपुलेशन हो गई इंडस्ट्रियल सोसाइटी में। यहां पे सिंपल डिवीजन ऑफ लेबर था, मतलब कि डिवीजन ऑफ लेबर उतना कॉम्प्लेक्स नहीं था। एक ही इंसान वही डॉक्टर था, वही इंजीनियर था, वही घर का काम भी करता था, वही पढ़ाता भी था, एक ही इंसान मिलजुल के सब कुछ करता था। लेकिन यहां पे कॉम्प्लेक्स डिवीजन ऑफ लेबर हुआ, स्पेशलाइज्ड डिवीजन ऑफ लेबर हुआ। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में स्पेशलाइज्ड बंदा चाहिए डॉक्टर के लिए, स्पेशलाइज्ड। यहां पे तो ठीक है कोई भी दवा ले, दवा दे देता, या तो जड़ी बूटी से भी काम चला लेते थे, ठीक है, okay, simple division of labour था। यहां पे कम टेक्नोलॉजी, एग्रीकल्चर सोसाइटी में कम टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्रियल सोसाइटी में ज्यादा टेक्नोलॉजी। अच्छा मुझे एक बात बताओ, अगर कभी सवाल आए इन चार सोसाइटीज में, आप बताइए, इन तीन सोसाइटीज में आप बताइए टेक्नोलॉजी सबसे ज्यादा कहां है। फॉर एग्जांपल सवाल अगर आए प्री मॉडर्न में, मॉडर्न में कि पोस्ट मॉडर्न में, इन तीन सोसाइटीज में कहां पे सबसे ज्यादा टेक्नोलॉजी है? सबसे ज्यादा टेक्नोलॉजी आपको पोस्ट मॉडर्न सोसाइटी में देखने को मिलेगी, सबसे कम टेक्नोलॉजी आपको प्री मॉडर्न सोसाइटी में देखने को मिलेगी, ठीक है ना। ये चीजें हम क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे, ओके। उसके अलावा आपको यह भी याद रखना है कि लिमिटेड सोशल मोबिलिटी थी, यहां पे सोशली मोबाइल नहीं थे लोग। सोशली मोबाइल होना कि एक बंदे के पास ज्यादा नहीं होते थे अपॉर्चुनिटीज। अगर वो, अगर वो फॉर एग्जांपल जमींदार ग्रुप में फैमिली में जन्म लिया तो वो उम्र भर के लिए ज़मींदार ही रहता था। अगर कोई नौकर फैमिली में जन्म लिया तो वो हमेशा ही नौकर ही होता था, स्लेव ही रहता था हमेशा। तो यहाँ पे सोशल मोबिलिटी लिमिटेड थी। यहाँ पे क्लोज्ड सिस्टम था। क्लोज्ड सिस्टम होता है वो जो सोशल मोबिलिटी को रेस्ट्रिक्ट करे, लिमिटेड सोशल मोबिलिटी हो। यहां पे ओपन सोसाइटी थी, ओपन सिस्टम सोसाइटी थी। ओपन सिस्टम सोसाइटी वो है जो एक्सेप्ट करे सोशल मोबिलिटी को। क्या हुआ, कोई बात नहीं, अगर छोटा सा कोई स्लेव का कोई बच्चा भी है या कोई रिक्शा चलाने वाला का बच्चा है, वो भी आईएएस एग्जाम दे सकता है, वो भी बड़ा बिजनेसमैन बन सकता है, वो भी दुनिया का सबसे रिचेस्ट इंसान बन सकता है, चाहे उसकी कोई भी कास्ट हो, चाहे वो किसी भी आ, उसका बैकग्राउंड कुछ भी हो। तो यहां पे उसी को बोलते हैं सोशल मोबिलिटी। सोशल मोबिलिटी अब अगर सवाल आए सोशल मोबिलिटी क्या है तो याद रखना चेंज इन सोशल स्टेटस अगर होता है तो सोशल मोबिलिटी है। अगर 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 सोशल मोबिलिटी ज्यादा होने का मतलब है कि हाँ change in short in short अगर कभी सवाल है सोशल मोबिलिटी क्या है तो आपको बताना है इंसान सोशल स्टेटस अगर चेंज कर सकता है तो कह सकते हैं कि वहां पे सोशल मोबिलिटी है। लेकिन हाँ पुराने जमाने में लिमिटेड था ये सोशल मोबिलिटी क्योंकि क्लोजर सिस्टम था। लेकिन हाँ इंडस्ट्रियल सोसाइटी में ओपन सिस्टम है तो बहुत ज्यादा सोशल मोबिलिटी देखने को मिलेगी, बहुत ज्यादा सोशल मोबिलिटी देखने को मिलेगी, मतलब बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज देखने को मिलेंगी to change the social status of a person, social status change होना। उसके बाद अगर ये सवाल आया कि एग्रीकल्चर सोसाइटी इंडस्ट्रियल सोसाइटी में बताइए कहां पे ज्यादा स्ट्रांग नेबरहुड रिलेशन था, तो एग्रीकल्चर सोसाइटी में। यहां पे not so strong neighbourhood relationship, एक दूसरे को ज्यादा नेबरहुड में नहीं जानते। नहीं तो देखो ना पुराने जमाने में किसी भी जगह पे कुछ होता तो सारे जगह, किसी भी जगह आग लगी तो पूरा गांव जाके आग बुझाने चलता है, लेकिन बड़े बड़े शहरों में कहां होता है ये सब, ठीक है, ओके। यहां पे एग्रीकल्चर सोसाइटी में होमोजीनियस सोसाइटी देखने को मिलेगी, लगभग एक जैसे लोग। यहां पे हिटीरोजीनियस सोसाइटी देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बोला अर्बनाइजेशन की वजह से बहुत सारे लोग आ गए अर्बन एरियाज में, गांव छोड़ के आ गए, तो अलग-अलग किस्म के लोग आए, अलग-अलग अलग-अलग सोच के लोग आए, अलग-अलग कल्चर के लोग आए, अलग-अलग इंसान लोग आए, तो सोसाइटी बन गई हिटीरोजीनियस। तो यहां पे इंडस्ट्रियल सोसाइटी में ज्यादा हिटीरोजीनियस सोसाइटी आपको देखने को मिलेगी। अब उसके अलावा यहां पे आपको बताऊं अलग-अलग सोशोलॉजिस्ट ने बोला, मॉर्गन ने बोला देखिए सोसाइटी जो है तीन स्टेजेस की है, सेवेजरी या प्रिमिटिव जिसमें इंसान क्या था हंटिंग एंड गैदरिंग करता था, फिर एक स्टेज आई बारबरिज्म जिसमें इंसान एग्रीकल्चर करता था, फिर एक स्टेज आई सिविलाइजेशन जिसमें इंसान राइटिंग करता था। बात खत्म मॉर्गन की। अगस्त कमेटी ने बोला तीन स्टेजेस में आया दुनिया के लोग, सोसाइटी तीन स्टेजेस में है, थियोलॉजिकल और फिक्टिशियस सोसाइटी, मेटाफिजिकल और एब्स्ट्रैक्ट सोसाइटी, पॉजिटिव और साइंटिफिक सोसाइटी। ये पुराने जमाने की सोसाइटी है थियोलॉजिकल और फिक्टिशियस सोसाइटी, जिसमें लोग क्या करते थे, लोग या तो फेटिज्म या तो पॉलिथिज्म या तो मोनोथिज्म में बिलीव करते थे। पहले फेटिज्म, फिर पॉलिथिज्म, फिर उसके बाद मोनोथिज्म के आ, आ, आ गया पीरियड, ठीक है। चलो सुनो, फेटिज्म का मतलब होता है कि जब स्टोन्स, ट्रीज, टेबल, फर्नीचर, किसी को भी पूजा करना, किसी को भी आप गॉड मान लेते हो। पॉलिथिज्म मतलब बहुत सारे मेनी गॉड्स, ऐसे छोटे छोटे चीजों को नहीं, लेकिन हाँ जब आप बहुत सारे गॉड्स मानते हो। मोनोथिज्म मतलब एक ही गॉड है। और हाँ यहां पे थियोलॉजिकल और फिक्टिशियस सोसाइटी में आपके जो प्रीस्ट्स होते थे उन्हीं को ही लीडर माना जाता था, प्रीस्ट्स को ही माना जाता था यही है लीडर, उन्हीं को फॉलो करते थे लोग। मेटाफिजिकल या एब्स्ट्रैक्ट सोसाइटी में लोगों ने अब रीजन ढूंढना स्टार्ट किया कि भाई अगर गॉड है तो गॉड के साथ साथ रीजन भी ढूंढ रहे थे। तो रीजनिंग जब आ गई दिमाग में तो इधर फिलोसफर, जितने भी फिलोसफर होते थे उन्हीं को लोग फॉलो करते थे, उन्हीं को लीडर मानते थे। पॉजिटिव या साइंटिफिक स्टेज आई उसके बाद, उसके बाद लोगों ने बोला भाई हमें साइंस चाहिए, हमें साइंटिफिक बताओ, साइंटिफिकली ये प्रूव करके दे दो, अगर है तो ठीक है, नहीं तो हम नहीं मानेंगे। तो यहां पे साइंटिस्ट्स को लीडर माना जाता था, साइंटिस्ट्स को इस स्टेज में फॉलो किया जाता था। उसके बाद स्पेंसर ने बोला देखो दो तरह की सोसाइटी है, मिलिटेंट सोसाइटी जहां पे वायलेंस ही वायलेंस है, इंडस्ट्रियल सोसाइटी जहां पे थोड़ा सा पीस है as compare to militant society.
उसके बाद आपको यह भी बताऊं कि तीन तरह के सोसाइटीज अलग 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 सोशोलॉजिस्ट ने बोला, बहुत सारे, यहां पे कोई नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ तीन तरह की सोसाइटीज है बोला। First world society, second world society, तीन world society, third world society. मतलब फर्स्ट वर्ल्ड सोसाइटी में आपका वेस्टर्न ब्लॉक आता है, मतलब यूएसए। आपने आपने कोल्ड वार सुना होगा, कोल्ड वार, कोल्ड वार में दो ब्लॉक्स बने थे, एक तो यूएसए वाला ब्लॉक वेस्टर्न ब्लॉक, दूसरा यूएसएसआर वाला ब्लॉक ईस्टर्न ब्लॉक। अब जो कंट्रीज यूएसए या वेस्टर्न ब्लॉक को के साथ थे उनको बोला जाता था फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज, जैसे जापान, ऑस्ट्रेलिया, बहुत सारे और कंट्रीज। इसी तरह जो कंट्रीज ईस्टर्न ब्लॉक या यूएसएसआर के साथ थे उनको बोला जाता था सेकंड वर्ल्ड कंट्रीज या सेकंड वर्ल्ड कंट्री सोसाइटी, उनकी सोसाइटी को बोला जाता है सेकंड वर्ल्ड सोसाइटी, जिसमें चाइना, नॉर्थ नॉर्थ कोरिया, ठीक है ना, और भी बहुत सारे। अब यहां पे फर्स्ट वर्ल्ड सोसाइटी में कैपिटलिस्टिक सोच थी, सेकंड वर्ल्ड सोसाइटी में कम्युनिस्टिक सोच थी। और यूएसएसआर और यूएसए के दरमियान आपने कोल्ड वार सुना होगा, कोल्ड वार सुना होगा, ये एक अलग टॉपिक बन जाएगा, लेक्चर बहुत बड़ा बनेगा, मैं बात को ज्यादा नहीं छेड़ूंगा। सुनो अब, सुनो, इतना याद रखो फिलहाल। सेकंड वर्ल्ड सोसाइटी में बिलीव करते थे वो कम्युनिस्टिक आइडियोलॉजी, कम्युनिस्टिक या सोशलिस्टिक आइडियोलॉजी, ये कैपिटलिस्टिक आइडियोलॉजी बिलीव करते थे कि प्राइवेट सेक्टर ही सब कुछ चलाएगा। कम्युनिस्टिक मतलब गवर्नमेंट सेक्टर ही सब कुछ चलाएगा, कम्युनिस्टिक या सोशलिस्टिक का मतलब ही होता है गवर्नमेंट सेक्टर ही सब कुछ चलाएगा, ठीक है। थर्ड वर्ल्ड क्या होता है, जो न्यूट्रल होगा। न्यूट्रल मतलब वो कंट्रीज ना वो यूएसएस यूएसए के साथ गए फर्स्ट वर्ल्ड में गए, ना वो यूएसएसआर के साथ गए सेकंड वर्ल्ड में गए, वो न्यूट्रल रहे। उन्होंने बोला हम कोल्ड वार में कोल्ड वार में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, वो न्यूट्रल रहे, नॉन अलाइनेड रहे। जैसे आपने non alignment movement of India सुना होगा, वो न्यूट्रल रहे। इसमें इंडिया है आपका, अफ्रीका की बहुत सारी कंट्रीज है, अर्जेंटीना है, ठीक है, थर्ड वर्ल्ड। लास्ट में आपको बताना है फर्डिनेंड टोनीज ने दो कैटेगरीज दी, और ये दो कैटेगरीज मैं आपको कल पढ़ाऊंगा, क्योंकि कल आपको मैं थ्योरीज ऑफ सोसाइटी के ऊपर क्वेश्चंस कराऊंगा, और ये एक पार्ट कल के लिए हम करेंगे। टोनीज ने इतना याद रखो, जिमन शिफ्ट और जेशल शिफ्ट बताया, इसको थोड़ा सा हम डिटेल में देखेंगे कल, क्योंकि इससे सवाल आते हैं। आप क्वेश्चन करो, जल्दी जल्दी क्वेश्चन करो, टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी क्वेश्चन करो, जल्दी जल्दी। इनमें से आप बताइए कौन नहीं है type of category of society with high level of technology. High level of technology कहां नहीं है? पोस्ट मॉडर्न और पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी तो एक ही है, यहां पे तो बहुत टेक्नोलॉजी है, लेकिन हमें बताना है हाई लेवल कहां नहीं है। यहां पे तो हाई लेवल है, लेकिन हमें बताना है नॉट ए टाइप, मतलब कहां नहीं है हाई लेवल। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में भी ठीक ठाक लेवल है, लेकिन हां प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी ऐसी सोसाइटी है जहां में not a type of high level society, high level of technology. तो हाई लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी आपको यहां नहीं देखने को मिलेगी। प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी जवाब है, क्योंकि इसने बोला है not a type. Not a type मतलब यही नहीं है इन चारों में से टाइप जहां पे ज्यादा टेक्नोलॉजी है, हाई लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी है, ठीक है ना, प्री इंडस्ट्रियल सोसाइटी। बाकी में आपको देखने को मिलेगा बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी। अच्छा, अगर सवाल आए टेक्नोलॉजी पे, अगर सवाल आए, मुझे बताओ, मुझे बताइए Post modern society, secondary society और प्राइमरी सोसाइटी, इनमें से सबसे ज्यादा टेक्नोलॉजी पोस्ट मॉडर्न या पोस्ट इंडस्ट्रियल या टर्शियरी सोसाइटी या डिजिटल सोसाइटी, ठीक है ना। लेकिन मुझे सवाल ये बोलना है, इन चार में से मुझे बताए सबसे ज्यादा टेक्नोलॉजी कहां पे? सबसे ज्यादा टेक्नोलॉजी तो एग्रीकल्चर से, इधर तो टेक्नोलॉजी वेक्नोलॉजी का खास कोई कंसेप्ट था ही नहीं एग्रीकल्चर, क्योंकि ऊपर से नीचे, उप-, जमाना ऊपर से नीचे आ रहा है, तो जितना आगे जमाना जाएगा उतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी बढ़ेगी, ठीक है, okay. Which of the following class system was present in capitalistic society? बताइए कौन सी क्लास सिस्टम थी? कैपिटलिस्ट थे, वर्कर्स थे, ये कंज्यूमर आपने कहीं नहीं सुना, तो ये गलत हुआ। कैपिटलिस्ट थे, अपर क्लास तो कैपिटलिस्ट ही होता है, और बोर्गोजी भी, ये तो अपर, ये तीनों एक ही क्लास है, ये अलग अलग नाम है। अपर क्लास बोर्गोजी बोलो या कैपिटलिस्ट बोलो या ओनर बोलो, ओनर बोलो, ये एक ही नाम है, तो ये भी नहीं आएगा। ओनर्स एंड कंज्यूमर से कंज्यूमर तो वर्ड ही नहीं आपने इसको कहीं सुना। हाँ, कैपिटलिस्ट को बोला जाता है बोर्गोजी, इसी तरह वर्किंग को बोला जाता था प्रोलेटेरिएट। अब ये है आपका सही जवाब। ये दो आपके कौन से बताए नीचे कमेंट सेक्शन में, किस बंदे ने बताया ये दो कैटेगरीज क्लास की, किस इंसान ने, किस सोशोलॉजिस्ट ने बताया। आपके सामने है और एक question, which of the following is true regarding social mobility. बताए सोशल मोबिलिटी के बारे में कौन सा ट्रू है। सोशल मोबिलिटी का मतलब होता है migration from village to city. अरे ये तो अर्बनाइजेशन हो गया। Migration from rural to urban areas, ये भी फिर से अर्बनाइजेशन हो गया। विलेज टू सिटी बोलो, रूरल टू अर्बन, ये तो अर्बनाइजेशन हो गया, ये तो नहीं आएगा। उसके बाद open system do not allow social, अरे नहीं, ओपन सिस्टम तो एलो करता है, open system allow social mobility, यहां पे do not लिखा है, ये तो गलत है। तो कौन सा सही है? Which of the following is true regarding social mobility, बताए कौन सा सही है। ये है, it is a change और shift in social status. Social status में चेंज या शिफ्ट होना, सोशल मोबिलिटी का मतलब वो होता है, ठीक है। चलो सवाल अगर आए किसने क्लास फाइव सोसाइटी की जिमन शिफ्ट जिसल शिफ्ट, ये मैंने आपको कल पढ़ाना है, फर्डिनेंड टोनीज डिटेल से हम ये कल पढ़ेंगे, फिर इसके ऊपर क्वेश्चंस बहुत सारे करेंगे। किसने बताया, किसने बिलीव किया, बताए <clears throat> बताए इसके ऊपर सवाल। <clears throat> किसने बोला आ, कि बारबरिक, प्रिमिटिव स्टेज, बारबरिक और सिविलाइज्ड सोसाइटी है, ये किसने बताया, बताया मुझे। ये मॉर्गन ने बताया, मॉर्गन ने ये चीजें बताई, ठीक है, यहां तक क्लियर है। और जरा अगर, अगर मैं आपसे अगर मैं आपसे ये पूछूं कि बताया मुझे अगस्त कमेटी ने क्या बताया, अगस्त कमेटी ने तीन चीजें बताई, थियोलॉजिकल, मेटाफिजिकल और पॉजिटिव। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप बताइए स्पेंसर ने क्या बताया, स्पेंसर ने बताया दो चीजें, मिलिटेंट और आपका इंडस्ट्रियल। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप बताइए मुझे फर्डिनेंड टोनीज ने क्या बताया, फर्डिनेंड टोनीज ने जिमन शिफ्ट और जिसल शिफ्ट। और इसी तरह जो आपके सामने ये क्वेश्चन है ये मॉर्गन के बारे में, मॉर्गन ने बताया सवेजरी, सवेजरी और, और प्रिमिटिव, सवेजरी और प्रिमिटिव, दूसरा बताया बार्बरिज्म, तीसरा बताया सिविलाइजेशन। ये देखो ना, primitive, barbarism, civilised. Okay <clears throat> okay. अच्छा, इसके अलावा मैंने आपको अभी बोला था लेक्चर में, लेक्चर के दौरान मैंने अभी आपको बोला था कि एग्रीकल्चर के बाद आपका आया था फ्यूडल सिस्टम, लेकिन फिर मैंने शायद एक्सप्लेन नहीं किया है वो, शायद बस ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा, एक ही बोलूंगा, चीज बोलूंगा क्योंकि क्या पता आ सकता है। देखो फ्यूडल सोसाइटी फिर आई, एग्रीकल्चर के बाद आई फ्यूडल सोसाइटी, फ्यूडल सोसाइटी या इसको पोस्ट एग्रीकल्चर सोसाइटी भी बोलते हैं। एग्रीकल्चर सोसाइटी के बाद आया पोस्ट एग्रीकल्चर सोसाइटी या फ्यूडल सोसाइटी। फ्यूडल सोसाइटी में क्या था, किंग था ऊपर, किंग के पास सारी जमीन बिलोंग करती थी किंग को, किंग ने अपनी जमीन देता था वो नोबल्स को, नोबल्स को देता था या लॉर्ड्स को देता था, फ्यूडल लॉर्ड्स को देता था, नोबल्स को देता था। नोबल क्या करता था? नोबल आगे नाइट्स को देता था, नाइट्स आगे पीजेंट्स को देता था, तो पीजेंट्स नीचे होते थे। तो किंग क्यों देता था नोबल्स को ये जमीन? ताकि किंग को मिले मिलिट्री सपोर्ट नोबल्स के जरिए। नोबल्स आगे पीजेंट, तो ये पीजेंट्स की जिंदगी बहुत ज्यादा खराब थी किसमें? आ, इस फ्यूडल सिस्टम में। ये बात याद रख लेना, बात खत्म। चलो अच्छा बताइए, अभी मैंने बोला ये किसने बोला थियोलॉजिकल, मेटाफिजिकल और पॉजिटिव, ये अभी मैंने बोला अगस्त कमिटी ने, अगस्त कमिटी इसका सही जवाब है। उसके बाद आपके सामने है अफ्रीकन सोसाइटी क्या है? ट्राइबल सोसाइटी, मैंने आपको बताया tribal society, African society. Industrial society में बताइए कि बताइए क्या है इधर, उधर क्लास सिस्टम एग्जिस्ट करता है, वो मैंने आपको बताया क्लास सिस्टम है वहां पे। आप बताइए इनमें से is not true of industrial society, not true पे याद रखना, इंडस्ट्रियल सोसाइटी पे ट्रू नहीं है। वहां पे वर्कर का जो भी प्राइड था वो उसको प्रिजर्व, प्रिजर्व रखते थे क्या? नहीं भाई, वर्कर की जिंदगी खराब थी। यहां पे सवाल है कि सोसाइटी में high density, over population, heterogeneity देखने को मिलेगी कहां पे? रूरल अर्बन की ट्राइबल? रूरल अर्बन सोसाइटी में अर्बनाइजेशन जहां पे होगी वहीं पे होगा, ज्यादा पॉपुलेशन, ज्यादा हिटीरियोजिनिटी। अभी तो मैंने बताया। आप बताएं एग्रीकल्चर सोसाइटी या एग्रीगेरियन सोसाइटी, एग्रीकल्चर सोसाइटी या एग्रीगेरियन सोसाइटी, फैमिली सिस्टम क्या था? पैटार्कियल, मैंने बोला है पैटार्कियल था वो। पैटार्कियल का मतलब जहां पे मेल, मेल आपका हेड ऑफ द फैमिली होता है। मेटार्कियल का मतलब जहां पे फीमेल। ये पैटार्कियल मेटार्कियल आपको आगे देखने को मिलेगा सोशोलॉजी के लेक्चर्स में आगे। आप बताइए इनमें से is not true, not true about women, women के बारे में ट्रू कौन सा नहीं है? अरे वो इक्वल नहीं थे, they they have become equal participants with men. यहां पे लिखा है वो मैन और वुमेन इक्वल थे, नहीं थे। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में तो वुमेन का और ज्यादा स्टेटस गिर गया, वो नहीं थे। तो ये है आपका सही जवाब कि हमें बताना है कि कौन सा ट्रू नहीं है, ये वाला ट्रू नहीं है। They have equal participants with, they have become equal participants with men, ठीक है ना। उसके बाद है इंडस्ट्रियल सोसाइटी में कॉलोनाइजेशन के बिकॉज कॉलोनिज्म क्यों आया? कॉलोनियलिज्म इसलिए आया क्योंकि ओवर प्रोडक्शन हो गया, इंक्रीज प्रोडक्शन हो गया, अभी मैंने बताया लेक्चर में। इनमें से आप बताएं कौन सा नहीं है ट्रू इंडस्ट्रियल सोसाइटी के बारे में। वर्कर्स को बहुत ज्यादा पैसा मिलता था क्या? नहीं मिलता था, तो यही नहीं है ट्रू, आपका यही आंसर होगा। उसके बाद आप बताएं एग्रीकल्चर सोसाइटी में नेबरहुड रिलेशन स्ट्रांग थे, वीक थे? वेरी स्ट्रांग, बहुत ज्यादा स्ट्रांग थे। उसके बाद इंडस्ट्रियल सोसाइटी में आप बताएं maximum progress was made by, उधर बिजनेसमैन ने सबसे ज्यादा प्रोग्रेस किया, कैपिटलिस्ट जो कैपिटलिस्ट था, ठीक है ना, प्राइवेट ओनर था, उसने किया सबसे ज्यादा प्रोग्रेस। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में मटेरियलिस्टिक जिंदगी थी, लाइफ जो थी ना वो थी मटेरियलिस्टिक जिंदगी थी। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में जो वर्कर थे उनको एक्सप्लॉइट किया जाता था, रूथलेसली एक्सप्लॉइटेड। उनको देखो ना, आप देखो ना, क्या उनको बहुत ज्यादा शेयर देते थे मैनेजमेंट में, क्या उनको पोजीशन देते थे, क्या उनको अच्छा स्टेटस देते थे? नहीं, उनको एक्सप्लॉइट किया जाता था। उसके बाद the term closed society is used to refer to, बताइए the term closed society is used to refer to, बताइए जहां पे क्या है क्लोज्ड सोसाइटी में क्या होता है बताइए? रेस्ट्रिक्ट चेंज, जो चेंज को रेस्ट्रिक्ट करता है।
ट्रेडिशनल सिंपल सोसाइटी में है ये। बताइए among the tribes of Assam में या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में ये ट्राइब्स हैं जहां पे शिफ्टिंग कल्टीवेशन होता है, जिनको जिम कल्टीवेशन भी बोलते हैं, स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन भी बोलते हैं, वो मैंने आपको इसी वीडियो में बताया। जिम है आपका सही जवाब। इंडस्ट्रियल सोसाइटी जो था वो बिगिन हुआ विद नए साइंटिफिक इन्वेंशन जब आए, जब नए नए साइंटिफिक इन्वेंशन आए तो इंडस्ट्रियल सोसाइटी स्टार्ट हो गया। इंडस्ट्रियल सोसाइटी में value of person, value of person होता था dependent on machines he possess, कितने मशीन्स है उसके पास, कितना मशीन्स है, कितना बड़ा बिजनेसमैन है वो। इंडस्ट्रियल सोसाइटी का ये फीचर है कैपिटलिज्म इंडस्ट्रियल सोसाइटी में देखने को आपको मिलेंगे। ये सोसाइटी जो है cultivation of plants and domestic, मतलब कल्टीवेशन भी है और डोमेस्टिकेशन भी है, कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स भी है, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स भी है, उसको एग्रीकल्चर बोलते हैं। एग्रीकल्चरल सोसाइटी, एग्रीकल्चरल सोसाइटी बोलो या एग्रीगेरियन सोसाइटी बोलो, यही है आपका सही जवाब। कौन सा tribe depend on food gathering? ओहो, मैंने आपको बताया इंडिया में कुछ ट्राइब्स है जो फूड गैदरिंग पे डिपेंडेंट है। चिंचू भी बोला, बीगा भी बोला, जरवा भी बोला और एक दो नाम बोले तो ऑल ऑफ द आपका आंसर होगा। इंडियन सोसाइटी इज बेसिकली, हाँ याद रखना, ये शायद मैंने लेक्चर में नहीं बोला, इंडियन सोसाइटी अभी भी एग्रीगेरियन सोसाइटी ही है। इसका मतलब यह है कि इंडियन सोसाइटी में maximum population, maximum population India का अभी भी एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। एग्रीकल्चर पे ही एम्प्लॉयमेंट मिलता है इंडिया के, इंडिया में मैक्सिमम पॉपुलेशन को एग्रीकल्चर पे ही डिपेंडेंट है, मतलब एग्रीकल्चर ही अभी भी एम्प्लॉयमेंट बहुत सारे लोगों को दे रहा है इंडिया में। तो एग्रीगेरियन सोसाइटी है इंडिया, याद रखना। यूएसए जो है वो इंडस्ट्रियलिस्ट है। अच्छा, अफ्रीकन सोसाइटी ट्राइबल सोसाइटी देखने को मिलेगी आपको ज्यादातर। एग्रीगेरियन सोसाइटी में फैमिली is a, हाँ फैमिली जो है वो एग्रीकल्चर सोसाइटी में खुद ही सब कुछ बनाती है, वो इकोनॉमिक यूनिट है, प्रोडक्शन यूनिट है। कंजप्शन यूनिट तो वो बाद में इंडस्ट्रियल सोसाइटी में बन गई, लेकिन वो इकोनॉमिक यूनिट है, वो प्रोडक्शन यूनिट है। हाँ, एग्रीकल्चर सोसाइटी में फिर यही फैमिली क्या बनी, यही फैमिली फिर बाद में इंडस्ट्रियल सोसाइटी में क्या बनी, कंजप्शन यूनिट इंडस्ट्रियल सोसाइटी में बनी। ये देखो ना, इंडस्ट्रियल सोसाइटी में family has changed from dash to dash, family change हुई प्रोडक्शन से जो कि एग्रीकल्चर में थी, फैमिली चेंज हुई from production unit to consumption unit, क्योंकि अब इंडस्ट्री में फैमिली चेंज हुई to consumption unit, to consumption unit, family change हुई to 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 consumption unit. Okay, आप मैच करिए, देखिए टोनी ने जिमल सेप्ट और जिसल सेप्ट दे दिया, ये तो टोनी का ही है, दिया ना टोनी ने, तो ये है सही। उसके बाद आपको बताना है सुपिंसर भी मैंने आपको बता दिया, सुपिंसर ने मिलिटेंट और इंडस्ट्रियल सोसाइटी दिया ये। अब इतनी ही नॉलेज की वजह से आप शायद ये क्वेश्चन कर सकते हो। जरा देखते हैं, टोनी को आएगा वन को आएगा ए और सुपिंसर फोर को आएगा बी, वन को आएगा ए, फोर को आएगा बी। ये उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन कितना भी मुश्किल क्वेश्चन है आप कर सकते हो एलिमिनेशन मेथड से। वन को आएगा ए, फोर को आएगा बी, करो जरा, वन को ए, फोर को बी, वन को ए तो तीन जगह है, ओहो, फोर को बी दो जगह है, मतलब ये दो में आपका फिर सी ही सही है। क्यों? क्योंकि देखो ना, देखो ना, फोर को बी आएगा तो ये दो आ सकते हैं, ठीक है ना, और वन को ए आएगा, मतलब ये आ सकता है, ये आ सकता है, ये आ सकता है। तो यहां पे यही लाइन है जहां पे ए को वन है और फोर को बी है। तो अब इतनी ही नॉलेज की वजह से आपने टिक सी में करना है, क्योंकि यहां पे वन को ए है सी में ही, और इसी सी में आपको फोर को बी मिलेगा, तो आपका answer A B C D में ये सी होगा। तो ये हुआ आज आपका वीडियो खत्म। बताना लेक्चर कैसे लगा, अगर लगा तो इसको लाइक करना, शेयर करना, और अपने दोस्तों के साथ जितना शेयर करोगे, जितना लाइक कमेंट करोगे, उतना और ज्यादा लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे बेस्ट वाले। Okay bye.